कि जिस परकार पेशों से पेशा करम आजाता हैं वेसे इस सफलता से ही सफलता को प्राप्ट किया जा सकता हैं है दोस्तों स्वागत आपका हमार इस यूट चैनल पर यह कहान है विवेब पाटनेगे जिनके सफल पर्यासों से ही आज वंडर सिमेंट आस्मान के बुलंदियों सब्सक्राइब करें इनके पिता ने चोटे से केबिन से मारबल का बिजनेस शुरूर किया था और देखते ही देखते हैं बिजनेस खुप सपल हुआ और आरके मारबल का नाम देश में छागया व्यक पाटने का बच्पन सरीक्त परिवार में बीता धीरे धीरे जब यूज थाम पहुंचे तो घर वालों पूछा कि बेटा तुमारा मन कुन से काम में लगता है जिसे अपना कर तुम सपल बिजनेस में बन सकोगे तब कहीं देर सोज का इन्हों जवाब दिया कि आरके मारबल्स पूरे देश में परसित्ते हैं और हर कोई आरके मारबल्स को जानता है और इस बिजनेस से अच्छी कमाई भी हो चुकी है और पिता जिरो उनके साथियों ने अपने सबी प्रियासों से इस कमपनी को काफी उपफर उठा दिया है अब वे सायदी इस बिजनेस में नया कुछ कर पाएंगे इसलिए वे इस बिजनेस को छोड़ एक नया ही बिजनेस शुरू करेंगे जिसमें वे भी कुछ नया कर सके और इस प्रकार वंडर सीमेंड अस्चीतोमया विवेक कड़नी के पिता बिजनेस का नाम निपून थे उन्होंने सीमेंट से जूद सारी जानकारी खट्र्क और इस प्रकार राजस्तान में 2012 में वंडर सीमेंड की नीव रखी गए 2015 में इस कम्पनी से विवेक पाटने जी भी जूड़ गये इन्होंने अपने संग्ठन को नई उंचायों तक ले जाने के लिए अपनी मर्त्व कांक्षी विचारधारों से परिपूर्णी उजनाओं को पूरा करने में असाधान प्रियास किये इन्होंने डेड़ वर्ष के रिकोर्ड समय में प्रेंट लाइन अल्ट्रा मार्डर्ण वी निर्मान एकाई स्थाबित करी जिससे की वंडर सिमेंट के वी निर्मान शमता कई गुणा बढ़ गई इनके शुक्ष में अवलोकन और अच्छे विश्टेशन के साथ साथ अच्छी नीती निर्दारान वर निर्णों से वंडर सिमेंट को कई उचायों तक पहुचाया गया इन्हों ने राजस्थान में साथ सेवन किरिगेट महत्सों की पहल करी वह इस टूनामेट में 4000 टीमों हिस्सा लिया इस टीम में अलग अलग गावों और शहरों से लोग आये थे शोशल मीडिया पर भी यह 18 मिलियर उप्योग करता और टीटर पर लगबग 4 लाक उप्योग करताओं के साथ सिर्श व्यक्यों शुमारे इन्हें शान राजस्थान पुरुसकार से भी सम्मानित किया जा चुका है तो यह कहां ने थी विवक पाटनी जी की धन्यवाद दोस्तों आपका यह किमती समय देकर यह वीडियो देखने के लिए यह आपको यह वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक कर कमेंट करें और अभी तक आपने यह चैनल सब्स्राइब नहीं किया हो तो सब्स्राइब कर न झाल